हेलो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए वीडियो दोस्तों आज की वीडियो में आपको CP Plus के IP कैमरा का Audio कैसे Enable करते हैं यह चीज़ बताने वाला हूँ छोटा से वीडियो है लेकिन इसी चीज़ के लिए इस प्राबलम के लिए लोग बहुत परेशान रहते हैं तो यहां पर जब भी आप एक IP कैमरा पर्चेस करते हो नेटवर्क कैमरा इन्विल्ट माइक वाला तो उसमें जो इंडोर माइक होते हैं उनमें आउडियो इनेबल नहीं रहता है तो इसको कुछ तरी किसे करना रहता है वो यहां पर पर मैं आपको दिखाँएंot तो यह तो आप देख रहे हों दोस्तों यह अपना IP केमरा है इसका model नमर अगर आपको यहाँ पे देख सकते हो सारा कुछ तो यह जो आइपी कैमरा है इन्विल्ट शेपी प्लस का इसमें कैसे audio इनेवल करते हैं आइए देखते हैं तो सबसे पहले तो दोस्तो आपको browser पे जा करके इसमें जो आइपी कैमरा का IP होता है यहाँ पर आइपी कैमरा का इन्टर करते हो तो कुछ तरी किसे खुल के आ जाता है यहाँ पर आपको login पास्वाट डाल के login करना होगा जब आप login करोगे तो कुछ तरी किसे जो डिस्प्ले है वो खुल के आ जाएगा camera का ठीक है तो कई बार यह होता है कि Google Chrome में नहीं खुलता तो आपको दूसरे browsers पे खोलना पड़ेगा तो यहां पर मैंने इसको blur कर रखा है क्योंकि मैं किसी की वीडियो नहीं दिखा सकता तो मैंने यहां पर वीडियो कर रखा उसके बाद आप जो है में स्वर्श और सबिस्ट्रीम दोनों में आपको enable करना बस Enable करके सेव कर देना है यहां पर वोल्यूम जो है Maximum है जैसे आप सेव कर ओगे यहां पे बोलना सेव सक्सेइस्फुल सेव सक्सीडियट तो इस तरीके से जो आप जो आपका जो audio है वो enable हो गया है अब आप यहां पर आगे जाकर के यहां पर speaker का sign बना होता है इसको आप click कर दोगे तो आपको जो भी camera की audio है वो सुनाई देनी लग जाएगी तो इस तरीके से हम जो है जो cp plus का camera होता है उसका audio जो है enable करते हैं और बांकी सारी जो settings इसम इसमें फंस जाते हैं और बहुत मलब time लग जाता है तो figure out करने में भी क्या दिक्कत है तो इसमें जो cp plus के camera आते हैं इन्विल्ट माइक वाले indoor इसमें पहले से audio इनेबल नहीं होता है आपको just audio enable करना पड़ता है setting में जाकर के और यह setting open करने के लिए आपको जो IP camera का आपका IP है पहले तो आप IP camera में IP डालोगे उसको configure करोगे initialize करोगे right तो जो IP है उसको आपको browser पर डालना है तो इस तरह किसे open हो जाएगा user id password डालके settings पर जाकर के आप को change करना है तो आई हो वीडियो अच्छा लाएगा thank you for watching bye bye